जब 400 रुपिया गैस का सिलिंडर था तब एक मंत्री विरांगना हो जाती थी और गैस के सिलिंडर पर चड़ बैठती थी लोग पुछते हैं वो मंत्री जी कहा है आये तो सही अब तो 1100 हो गया है गैस का सिलिंडर आये तो सही हो जब प्रधान मंत्री जी मनमौन सी जी थे मह देंगाई के लिए डॉलर की किम्मत और रुपिय को साथ गिनते हुए मोदी जी ने कहा था कि प्रधान मंत्री जी की उम्र के साथ ये रुपिया कॉम्पिटेशन कर रहा है अरे वो तो प्रधान मंत्री जी अच्छे थे कि उन्होंने अपनी उम्र से आगे कभी नहीं जाने रिखने दिया मोदी जी की दो वर्थ डेट है और दोनों वर्थ डेट की उम्र से आगया ऍरौपय की किमत चली गई है वो कहते थे रौपया गीरता है तो समझे सब्सक्राइब में है मैं आज कहता हूँ कि साप ने तो रेकॉर्ड ब्रेक कर दिया जाओ तो सही कि कौन गिर रहा है आज के देश में वो दिखाई तो सही है रे बाजपाई महंगाई तुन्हें कैसी आफ़त ढ़ाई महंगाई को देखके मुझे कहना पर रहा है दूब मरो दूब मरो दिल्ली बालो दूब मरो ये महंगाई को रोक नहीं सकते वो सरकार किस काम की यहां तक कि आपने समशान को भी नहीं जोड़ा समशान के उपर भी आपने जी एस टी डाल दिया तो मुदी जी ने क्या कहा था बायो बैना ये दिल्ली वाले पाप करते हैं हाई हाई बाजपाई महंग हो गई है देश की जिन्दगानी महत्व है इस देश की जनता की दिक्कतों का इसलिए मेरे नेता और लाइक माइनेट पाल्टीज ने ताई किया कि हमारे पर चाहे कितनी भी दिक्कत आए देश की जनता की दिक्कत के चर्चा हम हाउस में करेंगे और इसलिए हम यहां आए महदें मैं महंगाई पे एक चंद लाइनों के साथ अपनी बात सुरू करना चाहता हूँ मैं महंगाई पे चंद लाइनों के साथ चंद लाइनों के साथ मेरी बात सुरू करना चाहता हूँ महंगाई पे हाई रे बाजपाई महंगाई तुन्हें कैसी आफ़त ढ़ाई हाई रे बाज़पाई मेंगाई तुन्हें कैसी आफ़त ढ़ाई देशवासियों के जीवन को बना दिया दुखदाई मैं महदे मैं किसी हवाबाजी में विश्वास नहीं करता हूँ ना फैकुबाजी में विश्वास करता हूँ मैं आपको सोर्स बताऊंगा माननी महदई Ministry of Consumer Affairs इनका एक डिपार्टमेंट है Price Monitoring Price Monitoring डिपार्टमेंट जो आपका Ministry of Consumers डिपार्टमेंट का हिस्सा है उसके आकड़े आपको देना चाहता हूँ अभी पूर्व मंत्री रहे एक सदश्य जी बिना सोर्स बताए बात करते थे मैं सोर्स दिखाता हूँ महिंगाई का दर 2021 अप्रिल में 4.23% था वही महिंगाई सिर्फ एक साल में April 22 अल्मोस्ट डबल हो गया 7.79% ये हालत है इस देश की इसी इसी मिनिस्ट्री ओप कंजूमर अफेर्स के मॉनिटरिंग डिविजन ने अपने आकड़ों में कहा है कि राइस हमारे वक्त में 1st May 2014 26 रुपिया 17 पैसे प्राइस थी वो 14 फॉस्ट में को और 22 फॉस्ट में को 35 रुपिया 85 पैसा 37 परसंट बढ़ा दिया आपने यहू 20 रुपिया 5 पैसा था आपने 28.01 परसंट कर दिया माने 37 परसंट बढ़ा दिया आप यह सारी चीजों पर आपने बड़ा लंबा लिस्ट है मैं इसी इसी आधार पर जाके आप देखेंगे तो पता चलेगा मोदी जी कुछ वर्ड कोईन करने में बहुत हुश्यार है उन्होंने कोईन किया टॉप टॉमेटा ओनियन और पॉटेटो टॉप और यह आम आदमी के लिए आम नागरी के लिए टॉप जरूरी होता है उसकी प्राइजिस टॉप पे चड़ा दिया आपने यह हकीकत है कहते थे 2014 में बहुत हुई महिंगाई की मार अब लोग कहते हैं बसकर मोदी सरकार मैं आपको यह कहता हूँ आपके जरीय मोदे वित मंत्री जी मैं उसकी बहुत इज़त करता हूँ बहुत शालीन है और मैं जिस उनिवर्सिटी की बहुत इज़त करता हूँ जवारलाल नहरू उनिवर्सिटी जहां से बहुत अच्छे चे लोग निकले उस जेनियू की वो पसाउट है वहीं से उन्होंने शिक्षा ली है जिनको कुछ लोग शासक पक्ष के जुड़े हुए कहते है देश द्रहियों का अड़ा गुंडों का अड़ा मैं उस जेनियू का बहुत समर्थित हूँ मैं वितमंत्री जी से गुजारिश करता हूँ कि आप आप तो सम्वेदनशिल है आप जड़ा गुजरात के उस अख़बार को चार दिन पहले के उठा के देख लेड़ा एक एजुकेटेड बंदा सुसाइट करता है और एक सुसाइट नोट में लिखता है कि मैं मर रहा हूँ मैं पढ़ा लिखा मुझे रोजगार नहीं मिला मजदूरी करता हूँ पर महंगाई इतनी है कि मैं मेरे घर परिवार का पॉश्ण नहीं कर सकता हूँ मैं आत्म हत्या कर रहा मैं दूसरी बात आपसे करता हूँ उस बोतार डिस्क्री के बोतार डिस्क्री के رोजीद विलेच में महोदे एक कांड होता है महात्मा गांदी जी की भूमी जहां नशा बंदी है शराब बंदी है वहाँ शराब बिक नहीं सकती है वहाँ पे जहरीली शराब आती है 75 लोग जान गौा देते हैं मैं विशे इसी के जुड़ाय में कहता हूँ और उसी वक्त पे कुछ बच गे उनकी आँखे गई किड्नी गई वो कहता है इंटर्यू में कि मैं मजदूर हूँ मैं शराब नहीं पीता था महंगाई इतनी है महंगाई इतनी है कि मैं डबल सिफ्ट में काम करके डबल मजदूरी करता था इतनी तन्तोड मेहनत करता था कि रात को सोने के लिए मैं थोड़ी सी शराब लाके पीता था और जिसमें जहरीली शराब आई मैं आपके जरिये वित मंत्री जी से गुजारिश करूँगा कि प्रदान मंत्री जी तो अबे गए वो वहार उजित नहीं गए थे उन गरीब के आँसू पहुचने नहीं गए वित मंत्री जी आप पदारो मैं आपके साथ चलूँगा हम दोनों जाएं और उसके घर के लोगों के आँसू देखके फिर आप फिकार करना कि महंगाई है कि नहीं और हम दोनों जाएं और वो परिवार कहे के महंगाई नहीं है मैं आपसे और इस हाउस से भी माफी माँगूगा कि मैंने जो बाशन दिया था वो मैं विड्रो करता हूँ और माफी माँगता हूँ हकिकत तो ये है कि लोग बहुत परिशान है हमारी बात उपोजिशन की बात लोग तंत्र में सरकार को सुनना चाहिए और लोग तंत्र में उपोजिशन की बात मानना भी चाहिए पर आज का दौर ऐसा नहीं है इसलिए मैं इसलिए मैं मेरी बात नहीं मैंने जब आज के प्रदान मंत्री जी के आप बहुत मानते हो बहुत सुनते हो नरेंद्र भई ने कह दिया पगवान ने कह दिया इसलिए मैं कहता हूँ कि जब वो वहां के गुजरात के मुख्यमंत्री थे मैं विरूदी दल का नेता थू उस वक्त की विडियो मैंने निकाली है मेरे सोसिल मीडिया पर लगाई है और आप चाहोगे तो सीधी आपको दे दूँगा उसमें मोदी जी ने कहा था महंगाई को देखके मुझे कहना पड़ रहा है डूब मरो डूब मरो दिल्ली वालो डूब मरो महंगाई को देखके मुझे कहना पड़ता है भायो मैं ना कि ये महंगाई को रोक नहीं सकते वो सरकार किस काम की ये कहने वाले आज नरेंदर भाई मोदी जी का वीडियो सोशिल मीडिया पे है महंगाई से परेशान लोग महंगाई के परेशान लोग उमीद करके बैठे थे कि पार्लामेंट शुरू हो रही है हमें कुछ रिलीफ मिलेगी हमें कुछ राहत मिलेगी राहत नहीं दी आपने GST का और मार मार दिया रिलीफ देने की बज़ाए GST और बढ़ा दिया और किन चीजों पर बढ़ाया आपने जो सामान्य नागरी खाता है आम नागरी कर्ड, लसी, बटर मिल्क, पनी, राइस, वेट मुरी, जेगरी, नेचरल हनी एक हजार से नीचे वाले कमरे में कौन रुपता है एक गरीब रुपता है उस होटेल का एक हजार के कमरे के उपर भी आपने GST पाच प्रतिशत डाल दिया अरे यहाँ तक कि आपने समशान को भी नहीं छोड़ा समशान के उपर भी आपने GST डाल दिया इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है मौदय मैं यह कहना चाहता हूँ अभी माननी सदस्य प्रकास जावडेकर जी कहते थे कि आप और बॉन्ड लाए मैं आपको कहना चाहता हूँ आप आखड़े देखिए पेट्रोलियम एनालिसी सेल के आखड़े देख लीजिए आपने 27 लाख करोर रुपिये वसूल किये और बॉन्ड में कितने भरे हैं आपने सिर्फ 98,000 करोर और 27 लाख करोर रुपिया आपने टैक्स कलेक्ट किया कि इस नाम से आप बॉन्ड की दुहाई दे रहे हो मैं महदे जावडेकर साब माननी सदस्य स्री कह रहे थे कि इंटरनेशनल मार्केट मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि इंटरनेशनल मार्केट रसोई गेस LPG जिसे ट्राइ करता है साओधी अराम को हमारे वक्त में 2013-14 में इस साओधी अराम को के मुताबित 885.2 यूएस डॉलर पर मैट्रिक टन LPG का प्राइस था और उस वक्त हम देते थे बॉटल 400 से 415 में आपके वक्त में मार्च 2022 में 769 यूएस डॉलर पर मैट्रिक टन LPG माने सस्ता हो गया और आपने 400 से 1100 रुपया गैस का सिलिंडर कर दिया महदे मैं पूछना चाहता हूँ जब 400 रुपया गैस का सिलिंडर था तब एक मंत्री विरांगना हो जाती थी और गैस के सिलिंडर पर चड़ बैठती थी लोग पुछते हैं वो मंत्री जी कहा है आए तो सही अब तो 1100 हो गया है गैस का सिलिंडर आए तो सही हो मैं महदे ये कहना चाहता हूँ कि हमारी सरकार जब थी उसके आखरी तिन साल का एवरेज जावडेकर जी आप देखिए उस तिन साल का एवरेज कच्छा क्रूड था 108.46 यूएस डॉलर पर बेरल और हम कितने में देते थे कभी 100 रुपया नहीं पहुंच ने दिया और आपकी सरकार का लास्ट तिन साल का एवरेज देखो कच्छा क्रूड हुआ 60.6 यूएस डॉलर पर बेरल माने आधा हो गया पर आप ने 100 के पार कर दिया आप ये एक सेकंड दे दिया आधा मिन आधा मिन आधा मिन आपसे यही कहता हूँ कि प्तदान मंत्री जी गुजरात के मुख्य मंत्री थे और राज्यों को कहते हैं कि तुम दोर जालो हम कहां से दोएंगे कम करना है तो तुम तुम्हारा एकसाइज करो करो तुम्हारे पाप से पेट्रोल डिजल बढ़ता है हम वैट कम नहीं करेंगे ये मोधी जी ने खुद कहा था वीडियो है मेरे पास मेरे खिलाफ को साथ जिनते हुए मोदी जी ने कहा था कि प्रधान मंत्री जी की उम्र के साथ ये रूपिया कॉम्पिटेशन कर रहा है अरे वो तो प्रधान मंत्री जी अच्छे थे कि उन्हों ने अपनी उम्र से आगे कभी नहीं जाने दिया मोदी जी की दो बर्थ डेट है और दोनों बर्थ डेटी उम्र से आगे आज रूपिय की किम्बत चली गई है ये हकीकत है वो कहते थे रूपिया गिरता है तो समझ लो प्रधान मंत्री गिर रहे है उसकी इज़त गिर रही है वो कहते थे रूपिया गिरता है तो समझ लो डेली की सरकार की इज़त गिर रही है मैं आ लाइने जो सिर्फ मैंने दी है ये इसके उपर महंगाई के उपर आप अगर दो मिनिट दे दे तो मैं दो लाइने आपका टाइम ओबर हो चुका है एक एक कविता की दो पंक्तिया हाई हाई भाजपाई महंगाई थोड़ी सी देशवासी पे करो महरबानी सारा देश तुमसे परेशान कुछ तो पुरुपा करो सरकार आई है जब से भाजपाई कठीन हो गई है देश की जिंदगानी स्वाद गया जीवन से बेस्वाद हो गई है देशवासी की जवानी श्री डेरेक अब्राएन